नमस्ते किसान भाइयों और बहनों, krishi gyan चैनल में आपका स्वागत है। आज की कड़ी का विषय है vermiwash. किसान भाइयों और बहनों, भारत एक कृषि प्रधान देश है जिसकी दो तिहाई आबादी गांवों में बसती है एवं अपना जीविकोपार्जन करती है। हमारे देश में हरित क्रांति शुरू हुई जिसके फलस्वरूप उन्नत किस्मों के बीज एवं रासायनिक उर्वरकों का अंधाधुंध प्रयोग कृषि में उत्पादन बढ़ाने के लिए हुआ। इन रसायनों के लगातार उपयोग से भूमि की भौतिक, रासायनिक एवं जैविक गुणों का ह्रास हुआ है। समस्याओं से निदान पाने के लिए रासायनिक उत्पादों का उपयोग कम करके उनके स्थान पर जैविक उत्पादों का उपयोग एक अच्छा विकल्प है। आज के युग में वर्मीवॉश vermicompost का एक तरल पदार्थ है जिसे केंचुओं की उपस्थिति में निकाला जाता है। वर्तमान कृषि प्रणाली में कीटनाशकों के साथ साथ अकार्बनिक उर्वरकों का अत्यधिक उपयोग मिट्टी और पानी की स्थिरता के लिए एक बड़ा खतरा है। ऐसी खतरनाक स्थिति में ऐसे विकल्पों की तलाश करना आवश्यक है जो प्रभावी और पर्यावरण के अनुकूल हो।
vermiwash में आवश्यक पौधों के पोषक तत्व, पौधों के विकास को बढ़ावा देने वाले हार्मोन ऑक्सिन और जिब्रेलिन्स एंजाइम, प्रोटीज का कॉकटेल, एमाइलेज, यूरेज और फॉस्फेट जो रोगाणुरोधी के रूप में कार्य करते हैं, सजीवी रोगाणु नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया जैसे अजोटोबैक्टर, एग्रोबैक्टीरियम, मैक्रोन्यूट्रिएंट्स और राइजोबियम और कुछ फॉस्फेट सॉल्युबिलाइजिंग बैक्टीरिया होते हैं। vermiwash banane ki vidhi में 15 से 20 लीटर क्षमता के प्लास्टिक के पात्र की आवश्यकता होती है और vermiwash को एकत्र करने के लिए पात्र के बेस में नल लगाया जाता है। कंटेनर अलग अलग क्रमिक परतों से भरा होता है। पहली आधार परत, मध्यम आकार की ईंटें या पत्थर एक ऊंचाई तक 10 से 15 सेमी भरना होता है। आधार परत के ऊपर मोटे रेत 6 इंच तक और महीन बालू 5 इंच की परत फैला दें। उपजाऊ मिट्टी के साथ स्थानीय रूप से उपलब्ध केंचुओं Eisenia fetida को मिलाएं। उसके बाद आंशिक रूप से विघटित गाय के गोबर 20 से 25 सेमी और 40 से 45 सेमी के कार्बनिक अवशेषों की एक परत डालें। पात्र की सभी परतों के ऊपर जल छिड़क कर उन्हें गीला कर दें। कंटेनर को प्रतिदिन लगभग 2 लीटर पानी के साथ छिड़काव करें।
16 से 20 दिन के बाद यूनिट में vermiwash की तैयारी शुरू हो जाती है। प्रतिदिन लगभग 1 से 2 लीटर vermiwash एकत्र किया जाएगा। पोषक तत्वों के पूरक के लिए vermiwash एक अनुपात दस यानी एक लीटर की दर से आमतौर पर 7 से 10 लीटर पानी में मिलाया जाता है और शाम को बढ़ती फसल की पत्तियों पर घोल का छिड़काव किया जाता है। हालांकि विभिन्न कीट और बीमारियों को नियंत्रित करने के लिए एक लीटर vermiwash को एक लीटर गोमूत्र और 10 लीटर पानी में अच्छी तरह मिलाया जाता है और छिड़काव से पहले रात भर रखा जाता है।
वर्मीवॉश तैयार करते समय सावधानियां। वर्मीवॉश तैयार करने हेतु कभी भी ताज़ा गोबर का उपयोग नहीं करना चाहिए, इससे केंचुए मर जाते हैं। वर्मीवॉश इकाई हमेशा छायादार स्थान पर होना चाहिए जिससे केंचुए धूप से बच सकें। केंचुओं को सांप, मेढक एवं छिपकली से बचाव का उचित प्रबंध करना चाहिए। स्वच्छ पानी का प्रयोग 20 दिनों तक नमी बनाए रखने हेतु करना चाहिए। वर्मीवॉश इकाई को उचित स्टैंड पर रखना चाहिए जिससे वर्मीवॉश एकत्र करने में आसानी हो। केंचुओं की उचित प्रजातियों का उपयोग करना चाहिए जैसे Eisenia fetida. वर्मीवॉश का उपयोग किसी भी प्रकार के रसायनों के साथ नहीं करना चाहिए।
वर्मीवॉश उपयोग की अवस्थाएं। इसका उपयोग सामान्यतः फसलों की प्रारंभिक अवस्था और पुष्पन के समय किया जाता है। तैयार वर्मीवॉश को पौधों पर पर्णीय छिड़काव किया जाता है। इसकी उपयोगिता बढ़ाने के लिए इसमें गौमूत्र मिलाकर इसमें 10 गुना पानी मिलाया जा सकता है।
वर्मीवॉश छिड़काव के समय सावधानियां। वर्मीवॉश का छिड़काव शाम के समय करना चाहिए। वर्मीवॉश एवं पानी का उचित अनुपात में घोल तैयार करना चाहिए। गोमूत्र के साथ वर्मीवॉश का उपयोग रोगनाशी के रूप में उचित अनुपात में करना चाहिए। छिड़काव करते समय हवा के विपरीत छिड़काव नहीं करना चाहिए। वर्षा के मौसम में यह ध्यान रखें कि बारिश होने की संभावना न हो।
वर्मीवॉश के लाभ। पर्णीय छिड़काव करने से पौधों में वृद्धि एवं विकास शीघ्रता से होता है। फूलों की संख्या बढ़ जाती है। दानों एवं फलों का आकार बढ़ जाता है। दाने में चमक बढ़ जाती है, जिससे बाजार भाव अच्छे प्राप्त होते हैं। कल्ले एवं जड़ें बढ़ जाती है। vermicompost और vermiwash के संयोजन ने मिट्टी के सूक्ष्म पोषक तत्वों में उल्लेखनीय सुधार और मिट्टी के भौतिक और रासायनिक गुणों में बेहतर गुणात्मक सुधार के साथ मिट्टी की जैव रासायनिक विशेषताओं पर महत्वपूर्ण प्रभाव दर्ज किया है। वर्मीवॉश में उत्कृष्ट जैव कीटनाशक गतिविधियां साबित होती हैं, क्योंकि वर्मीवॉश से उपचारित पौधे रोग प्रतिरोधी हो जाते हैं और पत्तियों और पौधों के अन्य भागों पर लीफ ईटर जैसा कोई भी कीड़ा हमला नहीं कर पाता। vermicompost और vermiwash में सूक्ष्मजीव पोषक तत्वों और स्थान के लिए प्रतिस्पर्धा करने की अपनी क्षमता से एक रोगजनक के प्रतिपक्षी एजेंट के रूप में कार्य कर सकते हैं, एक रोगाणुरोधी यौगिक का उत्पादन करके और व्यवस्थित रूप से उनके प्रतिरोध को कम करके रोगजनकों को नष्ट कर सकते हैं।
वर्मीवॉश का प्रभाव पौधों और मिट्टी पर देखा गया। यह पाया गया कि वर्मीवॉश में एक अंतर्निहित गुण होता है जो न केवल एक तरल जैविक जैव उर्वरक के रूप में कार्य करता है जो पौधों और उपज के विकास को बढ़ावा देता है, बल्कि एक हल्के जैव कीटनाशक के रूप में भी काम करता है। इसलिए इसका उपयोग मिट्टी के स्वास्थ्य, कीट और रोग प्रबंधन दोनों के लिए जैविक खेती और टिकाऊ फसल उत्पादन में एक शक्तिशाली इनपुट के रूप में किया जा सकता है।
किसान भाई और बहनों, आशा करते हैं हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपके लिए लाभकारी सिद्ध होगी। कृषि संबंधी जानकारी के लिए krishi gyan चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।